नमस्कार, मैं Renu मिश्रा अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। आज की इस वीडियो में मैं बहुत ही स्पेशल बैग बना रही हूँ। इस बैग का यूज़ आप ना दो तरीके से कर सकते हैं। पहला तो आप इसको पर्स की तरह यूज़ कर सकते हैं, जिसमें कि आप पैसे, मोबाइल वगैरह रख सकते हैं। और दूसरा आप इसका यूज़ shopping bag की तरह कर सकते हैं। इसके अंदर एक देखिए ये बड़ा सा थैला मैंने बनाया है। अगर आप शॉपिंग करने जा रहे हैं, आपको ज़्यादा सामान लेना हो तो इस बैग को आराम से ले जा सकते हैं। तो ये देखिए काफ़ी जगह है इस बैग के अंदर, बहुत सारा सामान आप इसमें ग्रोसरी का ख़रीद के रख सकते हैं। या फिर सब्जी वगैरह लाना हो तो भी ये बहुत ही बढ़िया बैग है और अंदर पूरी फिनिशिंग के साथ बना हुआ है। तो इस तरह से देखिए, अगर आपको ज़रूरत ना हो तो इसको इस तरह से फोल्ड करके फिर इसको अंदर की तरह करते हुए इसको पर्स की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। आप इस बैग को ना नया पुराना किसी भी कपड़ा से बना सकते हैं। अगर आपके पास पुरानी कुर्ती वगैरह है तो उससे भी इस बैग को बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करें इस बैग को बनाना। तो मेरे पास ये देखिए बड़ा सा बैग बनाने के बाद उसके साइड के कटिंग करने के बाद कुछ छोटे-छोटे पीसेस निकले हुए हैं, तो इन्हीं को जोड़ जाड़ के मैं ये बैग बनाने वाली हूँ। तो इस तरह से पहले जितने भी छोटे-छोटे पीसेस हैं इसको मैं एक साथ ज्वाइंट कर लेती हूँ। तो आप चाहें तो ना सिंगल एक कपड़े से बना सकते हैं। तो ये मेरे पास बचा हुआ कपड़ा है तो इसका भी यूज़ हो जाएगा। तो ये सभी छोटे पीसेस को एक साथ जोड़ के मैंने एक बड़ा सा पीस बना लिया है। तो यहाँ पर देखिए काफ़ी सारे जॉइंट होने के कारण ना ये फिनिशिंग अच्छी नहीं आ रही। तो यहाँ पर पीछे की तरफ मैं एक प्लेन कपड़ा यानी कि अस्तर लगा के सिल लूँगी और ऊपर की तरफ जहाँ भी जॉइंट है, जहाँ पर हमने ये जोड़ लगाया है ना, वहाँ पर एक सिलाई कर लेंगे। इससे क्या है ना कि फिनिशिंग अच्छी रहेगी इसमें। इसका मेज़रमेंट मैं आपको ये पूरा कंप्लीट करने के बाद बता देती हूँ। तो यहाँ पर देखिए जहाँ पर ये जॉइंट है वहाँ पर भी ऊपर से एक बार सिलाई कर लेंगे तो पता नहीं चलेगा कि ये काफ़ी सारे इसमें जोड़ हैं। साइड से एक्स्ट्रा कपड़ा जितना भी है उसको हम काट लेंगे। तो अब इसका मेज़रमेंट देख लेते हैं। तो अगर आप सिंगल कपड़े से बना रहे हैं तो आपको कितना नाप का ये कपड़ा लेना है। तो देखिए इसकी जो लंबाई है वो है तेरह इंच और इसकी जो चौड़ाई है ना वो है सात इंच। थर्टीन बाई सेवन का ये एक पीस है। आप चाहे तो बड़ा या छोटा भी ले सकते हैं। अब इसमें पॉकेट बनाने के लिए ना ऊपर से यहाँ पर देखिए दो इंच पे निशान मैंने लगा लिया है दोनों साइड। अब इसको कट कर लेना है और यहाँ पर जिप को लगाना है। तो सात इंच लंबा दो जिप हमें लेना है और इसके बीच में लगा लेना है। तो देखिए पहले क्या करना है ना, बैक के ऊपर जिप को ऐसे उल्टा रख के सील लेंगे। उसके बाद जिप को ऊपर की तरफ करके फिर यहाँ पर प्रेस स्टिच करेंगे। अब जो दूसरा भाग हमने कपड़े का कट किया है ना, उसको जिप के दूसरे साइड में मिलाते हुए सिलना है। अब इसको भी ऊपर की तरफ करके यहाँ पर भी प्रेस स्टिच करेंगे। बिल्कुल इसी तरह से दूसरी साइड भी जिप को लगा लें। तो यहाँ पर देखिए दोनों साइड ये जिप लग गया है। अब हमें पॉकेट बनाने के लिए प्लेन कपड़ा चाहिए, इसी के बराबर का दोनों को मिला के चारों साइड से पहले सिल लेंगे।
तो यहाँ पर सिलने के बाद एक्स्ट्रा कपड़ा मैंने कट कर लिया है। अब इसमें दो पॉकेट बनाना है तो क्या करेंगे, बीच से फोल्ड करेंगे और सेंटर में निशान लगा लेंगे। तो यहाँ पर देखिए सेंटर में निशान लगाने के बाद यहाँ पर एक सिलाई कर लेंगे जिससे कि दोनों पॉकेट अलग हो जाएगा। तो ये देखिए ये दो पॉकेट हमारा रेडी हो चुका है। अब पॉकेट बनाने के बाद इसमें बेल्ट को लगा लेते हैं। तो ये दो पीस मैंने बेल्ट लिया है, दोनों की लंबाई आपको बता देती हूँ। तो दोनों की जो लंबाई है वो है ग्यारह इंच और जो चौड़ाई है वो है तीन इंच। इलेवन बाई थ्री का ये दोनों बेल्ट है। अब इसको क्या करना है ना, दोनों किनारे से ऐसे मोड़ेंगे, फिर बीच से मोड़ के और सिल लेना है। बिल्कुल इसी तरह से दूसरा जो बेल्ट है उसको भी सिलकर तैयार कर लें। तो अब ये दोनों बेल्ट सिल गया है, इसे मैं बैग में लगाना है। साइड से यहाँ पर देखिए डेढ़ इंच पे निशान लगा लेना है, यानी कि वन पॉइंट फाइव इंच पे ये निशान मैंने लगा लिया है। दोनों तरफ डेढ़ इंच पे निशान लगा लेना है। अब यहीं पर बेल्ट को लगाना है, इस तरह से रखते हुए बेल्ट को लगा लेंगे। इसी तरह से दूसरा जो बेल्ट है उसको दूसरे साइड में रख के लगा लेना है। अब ये बेल्ट लग गया है। अब यहाँ पर जो सेंटर में हमने निशान लगाया था ना, वहाँ से देखिए इस तरह से इसको नाप लेंगे, ऐसे जहाँ तक ये निशान लगाए वहाँ तक, सेंटर से सेंटर तक ये आ रहा है इक्कीस इंच, लेकिन हम एक इंच एक्स्ट्रा जिप को रखेंगे। तो यहाँ पर देखिए बाईस इंच लंबा जिप मैंने लिया है। तो हमेशा देखिए एक्स्ट्रा ही एक इंच रखना है, कम नहीं रखना है। अब इसको बीच से अलग कर लेंगे जिप को। पहले यहाँ पर देखिए बीच से फोल्ड करके सेंटर में निशान लगा लें, उसके बाद जो बैग है इसमें भी सेंटर में निशान लगा लें दोनों तरफ। ऊपर की तरफ देखिए ऐसे फोल्ड करके सेंटर में निशान लगा लेना है। अब जिप को बीच से अलग कर लेंगे। उसके बाद देखिए ऊपर जो सेंटर में निशान लगा है ना, दोनों को ऐसे मिलाते हुए जिप को ऐसे उल्टा रखेंगे और जहाँ तक ये सेंटर में निशान लगा है ना वहाँ तक इसको सिल लेंगे। ऐसे रखते हुए सिल लेना है। तो यहाँ पर देखिए उल्टा रख के पहले सिल लिया है जिप को। अब जिप का जो दूसरा भाग है उसको भी देखिए जहाँ पर ये सेंटर में ख़त्म हुआ है वहीं से इसको स्टार्ट करना है इस तरह से। वैसे ही उल्टा रख के इसको भी सिल लेना है। अब यहाँ पर देखिए इसको पलट कर एक बार इसके ऊपर प्रेस स्टिच करना है पूरा।
अब यहाँ सिलने के बाद ना आप चाहे तो एक साइड से रनर डालें या फिर दो साइड से, तो ये ऑप्शनल है, लेकिन मैं यहाँ पर दोनों साइड से डाल रही हूँ जिससे कि साइड में फिनिशिंग अच्छी रहेगी। तो ऐसे बराबर करते हुए ये रनर को डाल लेना है। इस तरह से देखिए एकदम बराबर कर लेना है बैग को। ये जो रनर है इसको लगा लेना है। अब इसको लगाने के बाद इसको दूसरे किनारे तक लाएंगे, फिर वहाँ से दूसरा जो रनर है उसको लगा लेंगे। अब ये दोनों रनर लगाने के बाद ये जो जिप है ना इसको देखिए अंदर की तरफ हमें करना है। तो इस तरह से देखिए इसको बराबर करते हुए ऐसे यहाँ से अंदर की तरफ करेंगे। और एकदम सीधा रखते हुए एक सिलाई इसके ऊपर लगा लेंगे। जहाँ पर ये थोड़ा सा छूटा हुआ है ना इसके ऊपर एक बार सिल लेंगे। इसी तरह से दूसरी साइड भी सिल लेना है। यहाँ पर देखिए बराबर करते हुए एक सिलाई यहाँ पर लगा लेंगे। तो यहाँ पर दोनों तरफ सिल लेते हैं पहले। तो अब ये जो छोटा वाला बैग है ना ये कंप्लीट हो गया है। अब इसको साइड से जो थोड़ा सा जिप वगैरह बड़ा है उसको काट के बराबर कर लेंगे। अब इसको साइड में रखते हैं। अब जो बड़ा वाला थैला है उसको बना लेते हैं। तो ये मेरे पास एक कुर्ती का कपड़ा रखा हुआ है, तो इसका नाप देख लेते हैं। इसकी जो लंबाई है ना वो है बत्तीस इंच और इसकी जो चौड़ाई है वो है सोलह inch. Thirty two by sixteen का ये एक पीस है। अब ऊपर की तरफ ना यहाँ पर देखिए एक बार थोड़ा सा ऐसे फोल्ड करते हुए, डबल फोल्ड करते हुए दोनों तरफ सिल लेना है।
तो ये दोनों तरफ ऊपर की तरफ सिल लिया है मैंने। अब क्या करना है, इसमें बेल्ट लगा लेते हैं। तो ये दो पीस बेल्ट है जिसकी जो लंबाई है वो है तेईस इंच और इसकी जो चौड़ाई है, दोनों की चौड़ाई ना तीन इंच है, ट्वेंटी थ्री बाई थ्री का ये दो पीस है। अब इसको भी वैसे ही बनाना है जैसे कि हमने छोटा वाला बेल्ट बनाया था, दोनों तरफ से मोड़ेंगे फिर बीच से मोड़ के सिलेंगे। तो इस तरह से ये दोनों बेल्ट सिल गया है। अब इसे हमें बैग में लगाना है। तो बैग में देखिए साइड से चार इंच पे निशान लगा लेंगे। तो यहाँ पर देखिए चार इंच पे निशान मैंने लगा लिया है। दूसरी तरफ भी चार चार इंच पे निशान लगा लेना है। अब यहाँ पर बेल्ट को रखना है और सिल लेना है। तो ऐसे देखिए बेल्ट को रखेंगे और फिर इसको सिलेंगे। अभी जो बेल्ट है ना, इसको ऊपर की तरफ करते हुए एक बार यहाँ पर प्रेस स्टिच कर लेंगे। ऐसे ऊपर करेंगे और फिर यहाँ पर सिलाई कर लेंगे। तो ऐसे ये बेल्ट लग गया है दोनों तरफ। अब इसको बीच से फोल्ड करके सेंटर में निशान लगा लेना है और जो छोटा वाला बैग है उसको भी क्या करेंगे, ऐसे देखिए फोल्ड करेंगे, दोनों तरफ ऊपर की तरफ सेंटर में निशान लगा लेंगे। अब इसमें भी देखिए ऊपर की तरफ ऐसे फोल्ड करते हुए और सेंटर में निशान लगा लेना है बीचों बीच। अब इसको इस तरह से देखिए ओपन कर लेना है। उसके बाद इसके ऊपर जो छोटा वाला जो बैग है उसको हमें रख के सिलना है। तो यहाँ पर बीच में निशान लगा ले ताकि बैग एकदम छोटा वाला बराबर सिलाई हो दोनों तरफ। तो ऐसे देखिए बीच में इसको रखते हुए और फिर चारों साइड से इसको सिलेंगे। तो यहाँ पर जो जिप है ना उसके ऊपर से देखिए यहाँ पर ऐसे सिलाई कर लेनी है पूरी।
तो ये पूरा सिलने के बाद क्या करेंगे ना, इसको ऐसे बीच से फोल्ड करके और साइड में ना पहले सीधा करके उसके बाद इसके ऊपर एक बार सिलाई कर लेंगे, फिर इसको उलट के दोबारा इस पर सिलाई करनी है हमें। तो यहाँ पर देखिए एक सिलाई यहाँ पर कर लेते हैं दोनों तरफ। तो अब ये जो बैग है ना, इसको एक बार उल्टा करके उसके बाद अंदर की तरफ सिलाई कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए हाफ इंच लगभग मार्जिन छोड़ते हुए उसके बाद हमें सिलाई करना है, जिससे कि जो ऊपर वाली सिलाई है वो दब जाए। इससे क्या है ना कि फिनिशिंग भी अच्छी आएगी और आपके जो बैग है वो काफ़ी मजबूत भी हो जाएगा, डबल सिलाई इस पर हो जाएगी। तो यहाँ पर एक सिलाई कर लेंगे, ठीक है। अब ये सिलाई पूरी हो चुकी है, बैग को सीधा कर लेते हैं। तो देखिए ये हमारा जो Two in one bag है वो कितनी आसानी से बनकर तैयार हो गया है और बहुत ही यूज़फुल होता है ये बैग। जब भी हम शॉपिंग करने जाते हैं ना तो हमें बहुत ही ज़रूरत पड़ती है इस तरह की बैग की। तो आप भी ज़रूर बनाएं, नया पुराना जो भी कपड़ा हो आपके पास, किसी को भी यूज़ करके इस तरह का बैग बना सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये बैग और ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक कमेंट शेयर करें, ताकि मैं आप लोगों के साथ और अच्छी अच्छी नई नई वीडियो शेयर कर सकूं। मेरा ये वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.